Hello friend, welcome to my YouTube channel beauty tips for face में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ कुछ ऐसी क्रीम शेयर करने वाले हैं जो अपने घर पर आप बनाकर अपने फेस पर बड़े ही आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि फ्रेंड्स आपके फेस पे दाग हैं, धब्बे हैं, छाइयाँ पड़ गई हैं, यदि आप अपने फेस पे एक्स्ट्रा ग्लो पाना चाहते हैं तो भी आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, बड़े ही आसानी से आप बनाकर अपने फेस पर इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब आप सुबह सोकर उठते हैं तो सबसे पहले अपने फेस को साफ कर लीजिएगा नॉर्मल पानी से। उसके बाद आपको लेना है दो चम्मच यहाँ पे एलोवेरा जेल। यदि आपके पास फ्रेंड्स एलोवेरा का पौधा है तो आप उसमें से भी एलोवेरा जेल निकाल सकते हैं, नहीं तो आप मार्केट वाला भी एलोवेरा जेल यूज कर सकते हैं। जो घर का एलोवेरा होता है, प्लांट होता है, उसकी पत्तियों को निकाल कर बीच वाला भाग आपको इस्तेमाल करना है। आप इस्तेमाल करने के लिए किसी बॉटल में आप रख लें। दो चम्मच एलोवेरा में फ्रेंड्स आपको मिलाना है एक विटामिन ई का कैप्सूल। इन दोनों को आप मिक्स कर लें। अच्छी तरीके से आपको मिक्स करना है। यदि आप इसे और ज़्यादा बना के रखना चाहते हैं, एक हफ्ते यह चलता है, तो आप चार चम्मच एलोवेरा और दो विटामिन ई का कैप्सूल इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आप इसे खूब अच्छी तरीके से मिक्स करें। मिक्स करके आप किसी बॉटल में इसको रख दीजिएगा। सुबह आप जब अपने फेस को साफ करते हैं तो फेस को साफ करने के बाद फेस को सूखा कर लीजिएगा। फेस को सूखा करने के बाद आप उसमें से थोड़ा सा एलोवेरा जेल निकाल कर अपने हाथों से अपने पूरे फेस का दो से तीन मिनट तक हल्के हाथों से आपको मसाज करना है। मसाज करने के बाद आप इसे अपने फेस पर लगे रहने दीजिएगा। बीस मिनट बाद आप साफ भी कर सकते हैं और नहीं तो आप अपने पूरे फेस पे इसे अप्लाई रहने दीजिएगा, कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। फ्रेंड्स, यदि आपको कोई भी दिक्कत है तो थोड़ा सा आप पहले इसे इस्तेमाल कर लें कान के पीछे लगाकर, उसके बाद अपने पूरे फेस पर आप इसे इस्तेमाल करें। रात में सोने से पहले अपने फेस को साफ करने के बाद उसी तरीके से आपको फिर यह क्रीम इस्तेमाल करनी है। दो से तीन मिनट तक आप अपने हल्के हाथों से पूरे फेस का मसाज करने के बाद आप अपने फेस पर इसे लगे रहने दीजिएगा। उसके बाद आप रात में सो जाएं। सुबह तक देखेंगे कि आपके फेस पे कितनी चमक आएगी, आपका faceglow करेगा, दाग धब्बे भी धीरे-धीरे खत्म हो जाएंगे। फ्रेंड्स, आपको रोजाना इसे इस्तेमाल करना है। एक हफ्ते आपकी क्रीम चलेगी, जब ख़त्म हो जाए तो उसके बाद आप इसे बनाकर फिर रख सकते हैं, अपने फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की जो भी वीडियो हो सबसे पहले आपके पास पहुंचा सके। Thank you.